आज मैं जो आपके साथ ये दवा कहें, आयुर्वेद कहें, औषधि कहें, क्या कहें, ये घुटने के दर्द के लिए है। कुछ लोग हो सकता है वीडियो देखें तो इसका मजाक भी उड़ाएँ, मज़ा भी लें, लेकिन फ्रेंड्स हकीकत जो है वो बिल्कुल सही है, ये आजमाया हुआ है। और ये है फ्रेंड्स घुटने के दर्द के लिए, जिनके घुटने में बहुत ज़्यादा दर्द है, गठिया से लगभग दस दस साल से परेशान है, सर्दियों में कितनी दिक्कत होती है, हमारी माता जी को ये प्रॉब्लम थी, इसलिए हम लगातार कुछ ना कुछ ढूंढते रहते थे कि कभी उनके साथ आयुर्वेद, कभी होम्योपैथिक, हमेशा दवा चलती रहती थी, लेकिन कभी भी फ्रेंड्स उन्हें बिल्कुल परफेक्ट आराम नहीं मिला कि जिससे उन्हें लाभ हो। तो आज फ्रेंड्स मैं आपके लिए वही बताऊंगी, तो आप एक बार इस पे विश्वास करके वीडियो को ध्यान से देखें, ध्यान से सुनें, ये ना सोचें कि टाइम वेस्ट हो रहा है, बहुत देर तक बता रही हैं, क्योंकि जो औषधि चीज़ें होती हैं उन्हें खाना कैसे है, उपयोग कैसे करना है, और स्पेशली ये तो गोंद है, काला गोंद सिया, इसमें बहुत सारी बातें ध्यान रखनी पड़ती हैं, इसलिए वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो, लेकिन जब भी औषधि देखें तो ध्यान से देखें। अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे और फिर वो चीज़ें यूज करेंगे, फ़ायदा नहीं होगा, तो फिर आपको लगेगा कि यूट्यूब में फालतू फालतू चीज़ें बताई जाती हैं। तो एक बार फ्रेंड्स आप विश्वास के साथ इस वीडियो को देखिए। तो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अल्पना, मेरे चैनल pyaribitiyarani में आप सबका खूब खूब स्वागत है। वैसे तो मैं खाने की रेसिपी हमेशा बताती हूँ, लेकिन ये आजमाया हुआ नुस्खा है। तो फिर चलिए वीडियो अब हम शुरू करते हैं बिल्कुल बारीकी से। तो ये है फ्रेंड्स गोंद सिया, इसे काला गोंद कहते हैं। वैसे ये मार्केट में भी पानसारी के यहाँ मिलता है, लेकिन ओरिजिनल नहीं मिलता है, इसलिए हमने इसको ऑनलाइन मंगवाया है। और ऑनलाइन ये आतिया हब से आता है, आप देख सकते हैं किस तरह डिब्बे में है, क्या है, इसलिए हमने पूरा वीडियो इसका बनाया। इसके पहले भी हमने वीडियो बनाया था, लेकिन लोग विश्वास नहीं करते हैं। अगर आप विश्वास के साथ एक बार इसको ट्राई करेंगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा, क्योंकि हमने भी विश्वास किया, हमने किसी के ऊपर विश्वास किया है, तभी हमें ये फ़ायदा हुआ है। और हमारी माता जी के घुटने में इतना दर्द था कि उनको चलने फिरने उठने अपने नित्य कार्य करने में वो परेशान थी, लेकिन जब से हमने इसको सिर्फ इसलिए यूज किया कि चलो जैसे इतनी सारी दवाएं वैसे इसको भी ट्राई करते हैं, लेकिन सच में फ्रेंड्स इतना आराम मिला। तो एक बार आप विश्वास के साथ इसको आजमाएं। तो इस डिब्बे के ऊपर सील लगी थी, हमने हटा दिया था, तो ये देखिए उसके ऊपर भी एक कवर है। तो अब आपको ध्यान ये देना है कि इसको ओरिजिनल लेना है, पहचानना है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको निकाल रहे हैं, काला गोंद है ये। और इसके पहले हमने जो एक डिब्बा मंगाया था वो थोड़ा सा इससे कम काला था, क्योंकि नया पुराना गोंद तो पेड़ का होता है, तो नया पुराना होता रहता है।
तो आप इसको ध्यान से पहचान लें, देख लें, डिब्बे में ये सौ ग्राम रहता है और सौ ग्राम जो होता है तीन महीने की दवा रहती है। अब आप कहेंगे कैसे सौ ग्राम तीन महीने के? तो पूरा हम आपको वीडियो बताएंगे कैसे खाना है, किन-किन बातों का ध्यान रखना है, तभी आपको पूर्णतः आराम होगा। इसके पहले हम पानसारी के यहाँ से ले आए थे तो वो हमें ओरिजिनल नहीं मिला था, उससे कोई लाभ नहीं हुआ था। वो एलवा करके होता है, काला काला ही होता है, लेकिन वो चीज़ नहीं होता है जो ये है। तो आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं, तो आप इसको देख लें फ्रेंड्स, पहचान लें। इतना फ़ायदेमंद है ये, जिनके घुटनों में दर्द है, जो चल नहीं पाते हैं, एकदम अकड़ गए हैं, वो आप दो तीन महीने, एक महीने खाएंगे, आपको अपने आप सात दिन में ही असर दिखने लगता है। हमारी माता जी को सात दिन में ही वो बता रही थी कि हमारा दर्द जो है कम हो गया है। अब तो उनके घुटने में बहुत आराम है, लेकिन इतना पुराना मर्ज हो गया है तो कहती हैं कि ऐसा लगता है कि जैसे घुटनों में दर्द तो उनके है नहीं, ऐसा लगता है कि जैसे कमज़ोर हो गए हैं। तो लगातार ये खा ही रही हैं, कुछ भी नहीं लेना है इसके साथ कि हमें बहुत सारी चीज़ें बनानी है, बस इसका पाउडर बनाना है। खाना कैसे है, इसको खाते समय हमें बादी चीज़ें नहीं खानी है और सबसे ज़्यादा खट्टी चीज़ें नहीं खानी है और सिर्फ एक ग्राम लेना है। तो इसको हमने रख दिया था धूप में, क्योंकि हमें लग रहा था कि हल्का नम है या नहीं है, लेकिन फिर भी हमने इसको धूप में थोड़ी देर के लिए रख दिया था। अब धूप में रखने के बाद ये सूख गया, क्योंकि पाउडर बनाना है, है तो गोंद ही, और फिर भी आप एक बार ध्यान से देख लीजिए, पहचान लीजिए इसको। काला गोंद इसे कहते हैं, सिया गोंद कहते हैं, पेड़ का गोंद है। और ये देखिए, जैसा कि आपको देखने से ही समझ में आ रहा है, ऐसे काली मिट्टी के समान लग रहा है कि क्या फ़ायदा करेगा, कोई फ़ायदा नहीं। कुछ लोग तो मजाक भी बनाएंगे कि कैसे ये फ़ायदा कर सकता है, लेकिन आप एक बार इसको ट्राई करें हमारे कहने से। आप रिस्क लेना, क्योंकि आप होता क्या है कि लोग वही वही चीज़ों को इस तरह से घुमा फिरा के बताते हैं, हकीकत नहीं रहता है, इसलिए लोग बिलीव नहीं करते हैं। तो आप एक बार इसको मंगवाएं और ट्राई करें और फिर आप खुद ही कमेंट करके बताएंगे कि हमें लाभ हुआ कि नहीं। तो इसको हमने छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से तोड़ लिया है, क्योंकि डायरेक्ट मिक्सी में डालेंगे तो जार टूट जाएगा। तो पहले मैंने छोटे-छोटे पीसेस में इसको कर लिया है। ये फ्रेंड्स महंगा बहुत आता है, इसलिए हम थोड़ा सा इसको संभाल के वो करते हैं, लेकिन ये फ्रेंड्स दर्द की दवा नहीं, मर्ज की दवा है। आपके गठिया के दर्द को सही करता है और इसको गुनगुने पानी के साथ लेना रहता है, बस एक ग्राम सुबह, एक ग्राम शाम। तो देखिए मिक्सी के जार में हमने इसको पीस के बना लिया है, बिल्कुल पाउडर बारीक बन चुका है। थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन पिस जाता है।
अब देखिए इतना ही लेना है, एक चुटकी, एक चुटकी सुबह, एक चुटकी शाम, उससे ज़्यादा नहीं लेना है कि आप खाएं और सात दिन में आपको लगे कि बहुत आराम हो रहा है तो हम दो चुटकी लेने लगे। नहीं, आपको लेना सिर्फ एक चुटकी है। इसी बात का ध्यान रखना है। बादी चीज़ें नहीं खानी है, खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, गुनगुने पानी के साथ लेनी है। और बस इसको एक चुटकी लेके आपको मुंह में अपनी जीभ में रख लेना है और पानी पी लेना है। खाना खाने के बाद सुबह और नाश्ते के बाद सुबह। आपको अपने आप सात दिन में असर दिखेगा। और असर दिखे तो फ्रेंड्स आप कमेंट ज़रूर बताएं करके। तो देखिए इस तरह से चाकू से भी हमने बता दिया कि चाकू की जो नोक होती है इससे इतना ही खाना, इसको आप डिब्बे में, जिस डिब्बे में था उसी में हम स्टोर करके रख दिए हैं। और ये फ्रेंड्स आजमाया हुआ नुस्खा है। कुछ लोग ये सोचेंगे कि यूट्यूब वाले ऐसे फालतू फालतू चीज़ें लेके आ जाते हैं, बताने लगते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आप इसको ट्राई करें एक बार। हमने कई लोगों को बताया, लगभग सबको इससे आराम हुआ, क्योंकि इतनी दवाएं होम्योपैथिक सुबह शाम दस बूंद बारह बूंद पी पी के ख़रीद खरीद के तो हम ऊब गए थे। जब से हमने इसको यूज किया हमारी माता जी के घुटने में बहुत आराम है। हम आपको बहुत जल्द उनसे भी मिलवाएंगे। तो देखिए पूरा डिब्बे में हम इसको भर के रख लेंगे और सौ ग्राम रहता है तो लगभग ये तीन महीने की दवा रहती है। और तीन महीने में आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कितना फ़ायदा है। और तब आप कमेंट करके हमें बताइएगा कि सच में जो हमने बताया ये सही है कि नहीं सही है, और नहीं है तो वो भी बताइएगा। और बने रहिए, देखते रहिए। हम तो आपको हमेशा ऐसी ही चीज़ें, औषधि चीज़ें जो हमारे घर में पहले से बनती थी, और अगर पसंद आया तो आप, फ़ायदा हुआ तो आप लगभग इसको लाइक तो करेंगे ही वीडियो को, बिना लाइक किए मत जाइएगा। और जब आपको आराम होगा तो आप लौट के आके कमेंट करके हमें बताइएगा कि हाँ हमने लिया, इतने दिन में हमें आराम हुआ है। तो हमने सोचा जब ये ऐसी बीमारी है कि वृद्ध, लगभग आजकल तो छोटे-छोटे बच्चों के घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, हाथों के जॉइंट्स में दर्द है, तो आप भी बनाइए, खाइए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। तो क्यों ना आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए इस तरह से बनके तैयार हो गया है। तीन महीने के लिए दवा है, बस ध्यान रखना है ओरिजिनल हो, लेना कैसी है, मात्रा कैसे लेना है। गोंद सिया, काला गोंद के नाम से जाना जाता है, मार्केट में अवेलेबल हो सकता है लेकिन प्योर नहीं मिल सकता है, तो आप जैसे भी मिले लेकिन फिर वही ध्यान रखना है कि शुद्ध होना चाहिए, प्योर होना चाहिए, तभी आपको लाभ मिलेगा, अन्यथा खाने से कोई मतलब नहीं। थोड़ा सा चिपचिपा होता है, खाने में बहुत ही ख़राब टेस्ट इसका आता है, लेकिन जब आप रेगुलर खाने लगेंगे तो फिर ये नॉर्मल लगेगा। तो फिर बने रहिए, देखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम फिर किसी नए वीडियो के साथ, किसी नई जानकारी के साथ। हमारा चैनल अंत तक देखने के लिए, सहयोग देने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।